इस वक्त हम दिल्ली के बेहत पॉश एलाके यानि सबसे जादा हाई प्रोफाइल एलाका जो है वहाँ पे मौझूद है चाने के पूरी के पीछे जो जुग्या वसी है वहाँ पे चाने के पूरी में कमान तरह की एंबेसिया हैं हमारे आग दाहिये तरह राइट साइड सब त पूरी के पीछे जो जुग्या है वहाँ पर इस समय हम मौझूद हैं और तस्वीरे देखिए लोग पानी का इंतिजार करने के लिए खरे हैं यहाँ पर अपने डिब्बे अपने अपने गेलन और बाल्तियों को लेके लोग यहाँ पर खरे हैं टैंकर आता है दिन भर में अपने पानी को भरते हैं यानि सुबह से अपते कोई टैंकर नहीं आया है लेकिन इन लोगों ने अपनी बाल्तियों बाहर निकालके लंबी कतारे लगा दी हैं कब दिन भर में केतनी बार टैंकर आता है पानी की बहुत बड़ी समझते हैं सर पानी नहीं मिलता है एक टैंकर में एक अजार आदमी का कैसे होगा जगडा अलग होता है सर पानी हान नहीं आता है क्या हानी आता सप्लाई का पानी तो सबको पानी मिलता है नहीं कहीं नहीं मिलता है यहां पर बहुत समस्या हो रही है यहां पर पानी मिली नहीं रहे बहुत ज़्यादी समस्या हो रही है अगर यहां पर एक टैंकर और आ जाए तो थोड़ी समस्या ह पानी की पीरे की समस्या तुमाम तरकी तू किसी से शिकायत किया अपलोगोंने? महज अभी यह हपते दिन से गर्मी बहनी शुरू हुई है और देश की राजधानी में पानी के लिए तरही ताही का यह आलम आपके सामने देखने को मिल रहा है और दिन्ली के कई अलाकों में इसी तरह से चाहे चिला गाउं का इलाका हो चाहे महरलू का इलाका हो हर जंगा पानी की समस्या बढ़ गई है लोग एक दूसरे पर टूट परते हैं टैंकरों को देखते ही दिल्ली बीजेपी के तरफ से भी आरोप लगाया गया है कि आम आज दिल्ली सरकार पर की टैंकर माफियाओं को बढ़ हवा दे रहे हैं पानियों का जो है वो गलत इस्तेमाल किया जा रहा है इसलिए पानी की समस्या आ रही है बहराल जो भी हो लेकिन देश की राजधानी दिल्ली की ये तस्मीर है जहां पर पानी की समस्या का संकट गर्म परते ही देखने को मिल रहा है